Hello everyone, welcome back to my channel simple cooking with Babli में। तो आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ curry leaves की बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी रेसिपी, जिसे आप दाल चावल के साथ भी खा सकते हैं, किसी रेसिपी में भी यूज़ कर सकते हैं, या किसी जो है आप ब्रेकफास्ट में भी इसे डाल के ना खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यमी बनती है और साथ ही साथ आपको curry leaves के बेनिफिट तो पता ही होंगे कितने हेल्दी होती है। तो यहाँ पे देखिए, ये मैंने कुछ curry leaves ली हैं जिन्हें अच्छे से वॉश करके सुखा लिया था मैंने, इनका मतलब सिर्फ पानी सुखाया था। उसके बाद हम क्या करेंगे, एक पैन लेंगे, उसमें थोड़ा सा सरसों का तेल, छः से सात लाल मिर्च सूखी वाली और चार से चार से छः कली लहसुन की मैंने इसमें ऐड की हैं। सबसे पहले इनको अच्छे से हमें भूनना है, क्योंकि लहसुन जो है थोड़ा सा जो है हल्का सा गुल, वो गोल्डन हो जाएगा ना, तब ज़्यादा सही रहेगा, क्योंकि उसका कच्चापन भी निकल जाएगा। साथ ही साथ इसमें हींग का फ्लेवर भी बहुत अच्छा आता है, तो उसमें हींग मस्ट है, आप ज़रूर डालिएगा। और उसके बाद मैंने इसमें डाला है एक बड़े चम्मच के करीब सफ़ेद वाले तिल। तो तिल से भी बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा, बहुत ही टेस्टी बनेगी। और उसके बाद जो है सारी चीज़ों को तिल डालने के बाद देखिए बहुत ज़्यादा भूनना नहीं है हमें, तुरंत हमें जो है इसमें करी पत्ता जो है ऐड कर देने हैं। तो बस करी पत्ता डालने के बाद गैस की फ्लेम को स्लो रखिएगा और इसे चलाते हुए ना आप इसे भूनते रहिएगा। उसके बाद ये मूंगफली मैंने डाली है, तो ये मेरे पास ना रोस्ट की हुई मूंगफली थी। अगर आपके पास बिना रोस्ट की हुई मूंगफली हो ना, तो जब आपने लहसुन और मिर्ची डाली थी ना, तभी आप मूंगफली को भी डालिएगा, साथ ही साथ वो अच्छे से भुन जाएँगी। उसके बाद इसमें जा रहा है ये सीक्रेट इंग्रेडिएंट यानी कि कोकोनट पाउडर। आपके पास अगर कच्चा नारियल का गोला हो ना, तो आप उसको भी कद्दूकस करके या मिक्सी जार में पीस के इसमें ऐड कर सकते हैं। मेरे पास नहीं था तो मैंने इसमें कोकोनट पाउडर लिया हुआ है। उसको मैंने डाल के ना एक मिनट के लिए सिर्फ इधर उधर चलाया है। देन तुरंत मैंने इसमें नमक और आमचूर पाउडर डाला है। तो आमचूर पाउडर ज़रूर डालिएगा, क्योंकि थोड़ा सा खट्टापन और चटकारेदार फ्लेवर आएगा जो हमें जो है बहुत ही अच्छा सा टेस्ट देगा। इसे आप दाल चावल के साथ, पूड़ी पराठे के साथ या आप किसी पराठे में इसे स्टफ़ करके भी उसे पराठा बना सकते हैं, बहुत टेस्टी लगता है। और बस यहाँ पे जो है लगभग इसको भूनने में जो है हमें पाँच से सात मिनट लगे थे स्लो फ्लेम पे। और उसके बाद सारे मिक्सचर को हमें अच्छे से ठंडा कर लेना है। ठंडा करने के बाद हमें इसे एक मिक्सी जार में ट्रांसफ़र कर लेना है। तो ध्यान रखिएगा, मिक्सर को ज़रूर ठंडा करिएगा, गरम-गरम बिल्कुल भी मत पीसिएगा। और इसे हमें हल्का सा कोर्स पीसना है, यानी थोड़ा सा दरदरा ही इसे हमें रखना है। तो देखिए कुछ इस तरीके का हमें इसे पीस के तैयार करना है, क्योंकि ये थोड़ी सी ना दरदरी रहेगी तो इसमें जो मूंगफली वगैरह मैंने डाली है ना, उनका जो क्रंची सा फ्लेवर आएगा ना, वो बहुत ही अच्छा लगेगा हर बाइट के साथ। तो यहाँ पे देखिए ये मैंने जो है दरदरा सा जो है ये curry leaves chutney जो है पीस के रेडी कर ली है। और ये देखिए एकदम भुरभुरा सा है, जैसे पहले लोग बोलते हैं ना, इसको बुकनी भी बोलते थे, जैसे कोई चूरन वगैरह बनाते थे ना तो उसको काफ़ी टाइम पहले अभी भी लोग, बहुत लोग बुकनी बोलते हैं। तो ये हमारा जो है, ये एक curry leaves की एकदम परफेक्ट और हेल्दी रेसिपी बनके हो चुकी है रेडी। ये ऑल इन वन रेसिपी है, आप इसे किसी सब्ज़ी में डाल सकते हैं, दाल में डाल सकते हैं। अगर आप दाल फ्राई कर रहे हैं ना तो उसमें एक चम्मच डाल दें, दाल का एकदम टेस्ट डबल हो जाएगा। पराठे में ना आप इसे स्टफ़ कर लीजिए, पराठा बना लीजिए, इससे तो बच्चे आराम से स्कूल में खा लेंगे। क्योंकि देखिए मिर्ची मैंने सिर्फ़ उतनी डाली है जितना मतलब ज़रूरत थी, बच्चे भी खा सकें। और बस इसे मैंने जो है ट्रांसफ़र कर लिया है एक बोल में। इसे आप एयर टाइट कंटेनर में भर के फ्रिज में एक महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की curry leaves की बहुत ही बेनिफिशियल और बहुत ही हेल्दी सी रेसिपी। अगर आपको ये पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो के साथ, नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.